तो आगत है दोस्तो एक बार फिर से आपके अपने चैनल All In One Solution इन इंदी में दोस्तो मैं हूँ नीरा जा रहे है दोस्तो आज ले कहा हूँ मैं आपके लिए की वीडियो आपके पैट्स आपके डोगी के लिए जो है बुखार की समस्या कुत्तो में बुखार की समस्या यदि कि आप कुट्यों को बुखार है तो उसपे आप जो है देसी घरेलू उपचार किस तरीके से करेंगे क्योंकि दोस्तो यह मूट परणी है यह बोल नहीं सकता है तो हमें इसकी बात समझ नहीं है क्योंकि यह बहुत वफादार होता है हमारी रक्षा करता है हमारी घर की वीडियो मिलती रहेंगी और घंटी के निशान को भी जरूर दबाएं दोस्तों चली शुरू करते हैं दोस्तों यदि आपका कुट्टा आपका डोगी आपका पैट्स कुछ भी है यदि बीमार है उसको बुखार है उसको जुर है ठीक है इसको फीवर है तो इसके लिए मैं कुछ घरेली उपचार बताऊंगा आपको जो आपने घर पर ही बड़े आसानी से करते हैं आपका कुट्टा जो है बड़ी तीजी से स्वस्तों जाता है दोस्तों नुस्खा नंबर एक मेथी वे अजवायन 25-25 गिराम आपको लेनी है मेथी और अजवायन 25-25 गिराम लेनी जब पानी आधा रह जाए तो उतार कर रख लें और ठंडा कर लें सुभै साम कुट्टे को ये पिलाने से जो है उसका बुखार ठीक हो जाता है दोस्तों अब बात करेंगे हैं नुस्खा नंबर दो की जीरा, हल्दी, सेंधा नमक, गोल मिर्च सभी वस्तों को उची तनु पात में लेकर चोथाया जल का काड़ा बनाकर गरम गरम सुभै साम फिलाएं यानि ये सब चीजे लेकर आपको पानी को उबालना है जब वो एक चोथाई रह जाए तो इस काड़े को जो है गरम गरम सुभै साम निवाया करके निवाया मतलब अपने कुट्टे को दें तो कि इसे भुखारची हो जाता है दोस्तो इसके दो या एक दिन पर्योग मातर से ही कुट्टे के सुस्ति कुष्टे का अलस्य और और मनों के रोग में dan ऀ्ट्रों की लालिमा जैसे अंखे लाल होजाती है तो दोस्तो आशा करता हूं वीडियो आपको इच्छी लगी होगी आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें यदि आपने achiker करें, आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, गंटी के निशान को दबाएं, जिससे हमारी वीडियो मिलेंगी, आपको सबसे पहले सबसे जल्दी दोस्तों वीडियो को देखने के लिए आप बहुत बहुत धन्यवाद हमश्वाद